नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे मुझे इंस्टा पर मैसेज आते हैं कि जब भी हम रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन करवाने के लिए अपनी S B I home ब्रांच जाते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि आज अकाउंट ओपन नहीं होगा, आपको कल आना पड़ेगा। और जब हम कल जाते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि एक दो दिन के बाद आपको आना पड़ेगा। और जब हम उनसे पूछते हैं कि आप ऐसा क्यों हमको घुमा रहे हो, आजकल आजकल कर रहे हो और अकाउंट ओपन नहीं कर रहे हो, तो वो लोग बोलते हैं कि अभी कोरोना का संक्रमण चल रहा है, इसलिए ज़्यादा भीड़ भाड़ यहाँ पर अलाउड नहीं है। तो ये बात तो सभी लोगों को समझ में आती है कि अगर वायरस चल रहा है तो ज़्यादा क्राउड वहाँ पर अलाउड नहीं होता है, तो आप एक दो दिन के बाद आ सकते हो। और जिस दिन आप जाते हो अकाउंट ओपन करवाने के लिए, अगर उस दिन भीड़ कम होती है या फिर भीड़ नहीं होती है और फिर भी वो लोग बोलते हैं कि आज अकाउंट ओपन नहीं होगा, आपको एक दो दिन के बाद आना पड़ेगा, तो तब तो ये उनका बहाना है, अकाउंट ओपन उनको नहीं करना है, इसलिए वो लोग बहाना मार रहे हैं। और अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है, अगर आप एक हफ्ते से परेशान हैं आजकल आजकल कर करके और आपका अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है, तो आप sbi को ट्विटर पे टैग कर सकते हो अपना ब्रांच कोड बता के, या फिर आप इनकी कंप्लेंट ऑनलाइन भी कर सकते हो। चलिए अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि जिस दिन मैंने अपनी होम ब्रांच जाके अकाउंट ओपन कराया था तो मुझे क्या क्या प्रोसेस लगी थी और कितने दिन के अंदर अंदर मेरा जो अकाउंट है ओपन हो गया था। तो देखिए दोस्तों, अगर हम अकाउंट ओपन की बात करें तो सबसे पहले मैंने अपना खुद का Insta plus saving account online open करने के लिए ट्राई किया था और सक्सेसफुली ओपन हो भी गया था। अगर आपको वो वाला वीडियो देखना है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर मैं आई बटन में दे दूंगा कि इंस्टा प्लस सेविंग अकाउंट किस प्रकार से ओपन करते हैं। तो मेरा तो सक्सेसफुल ओपन हो गया था, लेकिन जो वीडियो के वाई सी की बात है तो वीडियो के वाई सी मैंने काफ़ी बार ट्राई किया, ये वीडियो के वाई सी हो ही नहीं रही थी और मेरा खामा का टाइम वेस्ट भी हो रहा था, जिसकी वजह से क्या हुआ कि मुझे अपनी होम ब्रांच जाके और फॉर्म फिलअप करके अकाउंट ओपन कराना पड़ा। चलिए अब मैं उसकी प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो मैं अपने होम ब्रांच एक दिन पहले जाता हूँ और अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म लेके घर आ जाता हूँ, क्योंकि मेरी जो sbi ब्रांच है वो पास में ही है। इसके बाद से उस फॉर्म को पूरा फिलअप करता हूँ, उस पर सिग्नेचर करता हूँ और आधार कार्ड और पैन कार्ड की एक एक जेरोक्स कॉपी लगा के मैं दूसरे दिन जाता हूँ और उस जो क्लर्क होता है उसको सबमिट कर देता हूँ। इसके बाद से जो क्लर्क होता है तुरंत से मेरा थंब इम्प्रेशन लेता है और एक घंटे के अंदर अंदर मेरा जो अकाउंट है ओपन कर देता है। और मुझे एक घंटे के अंदर अंदर मुझे अपना account number, C I F number और पासबुक इस प्रकार से मिल जाती है। तो यहाँ पर कंप्लीट होगा कि मेरा जो अकाउंट है रेगुलर सेविंग अकाउंट वो एक घंटे के अंदर अंदर ओपन हो गया था। चलिए अब बात करते हैं कि atm card और जो chequebook होती है वो कितने दिन के बाद मेरे घर के एड्रेस पर आई थी। और जिस दिन मैंने अपना अकाउंट ओपन कराया था उसके तीन दिन के बाद मुझे मेरे एटीएम का ट्रैकिंग नंबर मुझे मोबाइल पे एस एम एस के थ्रू मिल गया था और उसके अगले वन वीक के अंदर अंदर बाई पोस्ट से मेरा atm card मेरे घर के एड्रेस पर पहुंच गया था। तो यहाँ पर टोटल आप मान सकते हो दस दिन लगे थे atm card घर तक पहुंचते पहुंचते, और उसके एक दो दिन के बाद chequebook भी बाई पोस्ट से मेरे घर के एड्रेस पर आ चुकी थी। तो अगर आपका ऑनलाइन अकाउंट ओपन नहीं हो रहा तो आप अपनी होम ब्रांच जाके इस प्रकार से ओपन करा सकते हो रिक्वेस्ट करके। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।